Hello students, welcome to my channel Edu Villa Point. तो आज हम करेंगे Class 4 के इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 116। ये वर्कशीट ली गई है आपके मैरीगोल्ड बुक से और यूनिट 7 है the giving tree, page number 121 to 125। Dear children, all of us have friends who are caring, helpful and nice to us. हम सबके पास दोस्त हैं जो हमारा ध्यान रखते हैं, हमारे साथ सहाय-, सहायता करते हैं और अच्छे भी लगते हैं। इन द प्ले मतलब नाटक में, the giving tree, the giving tree नाटक में, the tree had always been a good friend to the friend. पेड़ हमेशा उस बच्चे के लिए, लड़के के लिए अच्छा दोस्त दिखा। वाइल रीडिंग द प्ले, जब हम प्ले पढ़ रहे थे, I am sure you must have remembered your friends too. मैं निश्चित ही, निश्चित हूँ कि आपको भी अपने दोस्त याद आए होंगे। And the qualities that make them special for you, और वे गुण जो उन्हें आपके लिए स्पेशल बनाते हैं। Taking help from the words given in the help box below, write the qualities that makes a person a good friends. आप हेल्प बॉक्स में दिए गए शब्दों को, ए, देखिए और इन शब्दों के साथ जो एक पर्सन को गुड फ्रेंड बनाते हैं वो क्वालिटी लिखिए। तो यहाँ क्या-क्या है? Caring, nice, cheerful, helpful, cooperative, honest, funny, fair, respectful, thoughtful, forgiving, trustworthy, loyal. ये सभी फ्रेंड्स में गुण क्या-क्या हो सकते हैं, इस पर आप इसको लेकर के और इसमें आपको लिखना है। यहाँ है कि dear children, write 6 qualities that you, you would like to have in your friend. 6 quality लिखिए जो आप चाहते हैं कि आपके दोस्त में हो। तो सबसे पहले लिखिए कैरिंग, कैरिंग, उसके बाद नाइस, उसके बाद हेल्पफुल, उसके बाद ऑनेस्ट भी हो, और क्या हो, रेस्पेक्टफुल हो, और थॉटफुल भी हो या फिर कोऑपरेटिव हो, वो आपको कोऑपरेट करे। तो इस तरह से हम लोगों ने छह गुण लिखा जो कि दोस्तों में होनी चाहिए। अब है now three qualities that make you a good friends. अब तीन क्वालिटी लिखिए जो कि आपको एक अच्छा दोस्त बनाता हो। तो सबसे पहले आप केयरिंग लिखिए, उसके बाद नाइस लिखिए, फिर हेल्पफुल लिखिए। ये तीन बातें आपको अच्छा दोस्त बनाती हैं। अब है dear children read the sentences given below carefully. नीचे दिए गए सेंटेंसों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। हु इज ए फ्रेंड, कौन एक दोस्त है। Who is not a friend, कौन एक दोस्त नहीं है। और यहाँ दिया हुआ है स्ट्रेंजर डेंजर, अजनबी खतरनाक होते हैं, तो अजनबियों के साथ नहीं रहना चाहिए। A friend is someone you know well, एक दोस्त वैसा होना चाहिए जिसको आप जानते हो, अच्छे से ठीक से जानते हो। A friend is someone you meet in school और इन योर नेबरहुड। एक दोस्त वह हो सकता है जो आपको स्कूल में मिला हो या फिर आपके पड़ोस में रहता हो। You have spent time with him और हर, जिसके साथ आप समय बिताते हो। Your parents also know them, और आपके पेरेंट्स भी, माता पिता भी उनको जानते हों। You also trust them a lot, आप उन पर बहुत भरोसा कर सकते हो, करते हो। Write down the people that you would consider as a friend. You can take the help of your parents. आप अपने पेरेंट्स की सहायता से आप उन लोगों के बारे में लिखिए जो आपके दोस्त हो सकते हैं। तो सबसे पहले हो सकता है नेबरहुड, ये पहला लिखिएगा neighbourhood, I G S B O U R H double O D, जो आपके नेबरहुड में रहता हो वो आपका दोस्त हो सकता है। एंड और आपके दोस्त हो सकते हैं क्लासमेट और स्कूलमेट, ये सभी आपके दोस्त हो सकते हैं। Remember someone whom are meeting for the first time और someone who looks familiar and acts friendly with you.
does not make him her your friend. आप याद कीजिए कि कोई कभी मिला हो पहली बार आपसे और वह आपके फैमिलियर होने का एक्ट कर रहा हो तो उसको, उसके साथ दोस्ती नहीं रखनी चाहिए, उसको दोस्त नहीं बनाना चाहिए। You should never approach a person you don't know. आपको वैसे लोगों के पास नहीं जाना चाहिए जिसको आप नहीं जानते हैं। If you have never if you have never meet a person before they are a stranger for you. अगर आप किसी व्यक्ति से पहले नहीं मिले हो तो वह आपके लिए नया है, स्ट्रेंजर है, अजनबी है। अब टॉपिक थ्री है, read the sentences given below and tell us who can be considered as friend, discuss with your parents और टीचर्स। आप नीचे दिए गए सेंटेंस को पढ़िए और विचार कीजिए कि कौन आपके दोस्त हो सकते हैं। पहला टॉपिक है ए मैन और woman walking in the market. एक आदमी जो बाजार में घूम रहा है, क्या आपका दोस्त हो सकता है? नहीं। योर स्कूल गार्ड, ये आपका दोस्त हो सकता है। A woman in the park, और पार्क में एक औरत आपकी दोस्त हो सकती है। योर नेक्स्ट डोर नेबर, और आपके घर के अगला घर वाला पड़ोसी। योर आंट और uncle. Someone you don't know at your door. A woman in the car asking for direction. An unknown man और वोमेन ऑफरिंग यू टॉफीज। तो इसमें से कौन-कौन आपके दोस्त हो सकते हैं, इस पर आप घर पे और टीचर्स के साथ कंसीडर कीजिएगा। और अंत में अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को सही और गलत स्पर्श के अंतर के बारे में बताइए। तो बच्चों, यह थी आपकी aaj ki worksheet, और aaj ki worksheet में हमने बहुत सारी बातें सीखी। इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.